दोस्तों, अभी तक मैंने आप लोगों को computer में काम करने का बहुत तरीका सिखा चुका हूँ, लेकिन मैंने अभी तक आप लोगों को computer को shutdown करना नहीं सिखाया। अब आप सोच रहे होंगे computer shutdown करने के लिए क्या सीखना है। सिंपल स्टार्ट बटन पर क्लिक करके उसमें shutdown का बटन है उस पर क्लिक कर देना है, या फिर कीबोर्ड से बंद करना हो तो अल्ट एफ फोर की प्रेस करके जैसे इंटर करेंगे तो computer shutdown हो जाएगा। दोस्तों, ये जो तरीका है काफ़ी पुराना है। आज मैं आपको इस वीडियो के अंदर सात तरीके से computer को shutdown करने के लिए सिखाऊंगा। तो सीखने के लिए इस वीडियो में लास्ट तक बने रहें। चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लें और बेल का बटन प्रेस कर दें ताकि मैं आपके लिए और भी नई नई वीडियो जैसी अपलोड करूं आपको उसकी जानकारी सबसे पहले मिल सके। तो बिना टाइम वेस्ट किए हुए शुरू करते हैं आज का टॉपिक है।
दोस्तों, पहला तरीका computer shutdown करने का इतना पॉपुलर है जिसके बारे में हर कोई जानता है। Mouse का यूज करके स्टार्ट बटन पे क्लिक करना होता है। इसके अंदर पावर का बटन है, इस पर क्लिक करके इसमें दिया हुआ है shutdown है, इस पर क्लिक करते ही computer shutdown हो जाएगा। ये तरीका काफ़ी पुराना हो चुका है। दूसरा तरीका कीबोर्ड से है। कीबोर्ड में आपको अल्ट के साथ एफ फोर की प्रेस करना है। यहाँ पे दिया हुआ है shutdown का ऑप्शन है। अगर यहाँ पे shutdown का ऑप्शन नहीं है तो यहाँ पे एरो पे क्लिक करके आप यहाँ पे सेलेक्ट कर सकते हैं। जैसे इसमें दिया हुआ है restart, shutdown, switch user, shutdown select करके और यहाँ पे जैसे ही ओके पे क्लिक करेंगे computer shutdown हो जाएगा। ये दोनों तरीका काफ़ी पुराना हो चुका है। Computer shutdown करने का तीसरा तरीका, कीबोर्ड से आपको प्रेस करना है विंडो की के साथ में एक्स की। यहाँ पे एक मेनू ओपन होगा, इसमें आपको सबसे नीचे जाना है। नीचे दिया हुआ है shutdown और साइन आउट। इसी के सामने यहाँ पे ऑप्शन दिए हुए हैं shutdown का, रीस्टार्ट का। तो यहाँ पे shutdown पे जैसे ही क्लिक करेंगे तो computer आपको shutdown हो जाएगा। Computer shutdown करने का चौथा तरीका, आपको कीबोर्ड से प्रेस करना है कंट्रोल अल्ट और डिलीट। यहाँ पर कई सारे ऑप्शन दिए हुए हैं। Computer shutdown करने के लिए आपको राइट हैंड साइड में बॉटम में जाना है। ये दिया है पावर का बटन है। जैसे आप इस पर क्लिक करेंगे तो यहाँ पे आ गया shutdown का ऑप्शन है। आप यहाँ से भी computer shutdown कर सकते हैं। तो यहाँ पे स्केप की प्रेस करके मैं बैक आ जाता हूँ। Computer shutdown करने का पांचवा तरीका, आपको कीबोर्ड से प्रेस करना है विंडो के साथ में आर की रन ओपन करने के लिए, और यहाँ पे आपको टाइप करना है सी एम डी और इंटर कर देना है। आपको यहाँ पे टाइप करना है shutdown space dash S space dash T और स्पेस दे करके यहाँ पे आपको टाइम टाइप करना पड़ता है। टाइम आपको देना है सेकेंड में। जैसे मान लीजिए मुझे एक मिनट में computer को shutdown करना है तो यहाँ पे टाइप कर दिया मैंने सिक्सटी और जैसे ही मैं यहाँ पे इंटर करूंगा तो यहाँ पे देखिए ऑप्शन आ चुका है you are about to be sign out, Windows will shut down in one minute. Computer हमारा एक मिनट में बंद हो जाएगा। दोस्तों, मुझे अभी बंद नहीं करना है क्योंकि मैं अभी रिकॉर्डिंग कर रहा हूँ। जो हमने shutdown का कमांड दिया हुआ है इसे स्टॉप करने के लिए आपको यहाँ पर टाइप करना है shutdown स्पेस डैश ए और जैसे ही आप यहाँ पे इंटर करेंगे जो टाइम हमने यहाँ पे सेट किया हुआ है ये स्टॉप हो जाएगा। Shutdown करने का छठा तरीका, दोस्तों यहाँ पे जो आप देख रहे हैं पावर ऑफ, ये एक एप्लीकेशन है। एप्लीकेशन का यूज करके भी हम computer को shutdown कर सकते हैं। मैं इसे डबल क्लिक करके ओपन कर लेता हूँ। इसमें बहुत सारे ऑप्शन दिए हुए हैं जैसे log off, reboot, shutdown, stand by, hibernate, इसके अलावा यहाँ पे मॉनिटर को भी आप ऑफ कर सकते हैं इस वाले एप्लीकेशन का यूज करके। अगर आपको टाइमिंग सेट करना हो तो यहाँ पे दिया है शेड्यूल से, आप इस पर क्लिक करके यहाँ से टाइम सेट कर सकते हैं, आपको कितने बजे computer shutdown करना है। अगर आपको इमीडिएटली करना है तो ये दिया हुआ है इमीडिएट, इस पर क्लिक करके जो ऑप्शन आप यहाँ पे चूज करेंगे, जैसे मैं यहाँ पे ले लिया shutdown है, और जैसे ही यहाँ पे मैं डू इट पे क्लिक करूँगा तो computer हमारा shutdown हो जाएगा। तो इसे मैं कैंसिल कर देता हूँ।
Computer shutdown करने का सातवां तरीका, दोस्तों जब computer स्टार्ट करते हैं तो पासवर्ड डालने से पहले राइट हैंड साइड में यहाँ पे बॉटम में पावर का बटन दिया हुआ है। जब आप इस पर क्लिक करेंगे तो इसके अंदर यहाँ पे दिया हुआ है shutdown. आप यहाँ से भी computer को shutdown कर सकते हैं। आपने देखा दोस्तों computer shutdown करने के कितने तरीके होते हैं। इसके अलावा और भी तरीका है, अगर आप मुझे कमेंट करेंगे तो मैं आपके लिए वीडियो बना दूंगा। तो आज का वीडियो आपको कैसा लगा आप मुझे कमेंट करके जरूर बताना। अगर आपको वीडियो अच्छा लगा है तो वीडियो को लाइक करना ना भूलें। चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लें और बेल का बटन प्रेस कर दें ताकि मैं आपके लिए और भी नई नई वीडियो जैसी अपलोड करूँ आपको उसकी जानकारी सबसे पहले मिल सके। थैंक्स।